हेलो डियर स्टूडेंट्स, जैसे अभी नीट का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है तो मैं कुछ बातें आपसे शेयर करना चाहूँगा, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगा कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। जैसे बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है तो अभी तो आपको बिल्कुल धड़कनें बढ़ी होंगी, लेकिन आप उसको बिल्कुल रिलैक्स रहिए। आपको कॉन्फिडेंस हाई रखना है, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है ना, ये आपके सिर्फ सब्जेक्ट का ही एग्ज़ाम नहीं है, ये सिर्फ फिजिक्स, केमिस्ट्री इन सब का एग्ज़ाम नहीं है, धैर्य का भी एग्ज़ाम होता है, दृढ़ता का भी एग्ज़ाम होता है आपके। तो ऐसे में आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंट रखना है। बस आप ये सोचिए कि जो हमने पढ़ रखा है बहुत अच्छा पढ़ रखा है, हमसे अच्छा एग्ज़ाम में अपीयर होने वाला और कोई दूसरा कैंडिडेट नहीं है। ये आपको अपने अंदर विश्वास रखना है, सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है। और आप ड्रेस कोड सबको पता है कि आप सिंपली कुछ नहीं, आप लोअर पहन लीजिएगा, टी शर्ट पहन लीजिए, चप्पल पहन के आप निकल जाइएगा। आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो, ससुराल नहीं जा रहे हैं, ठीक है, एकदम आपको नॉर्मली एकदम जाना है। और एग्ज़ाम हॉल में आप रिपोर्टिंग टाइम जितना लिखा है उससे आप 10 मिनट पहले ही पहुंच जाइए, क्योंकि उस दिन भीड़ बहुत रहेगा, जाम भी लगेगा, तो आप टाइम से पहले पहुंचिए, ठीक है। और वहाँ पे आप एग्ज़ाम हॉल के अंदर जब आपका एंट्री होगा तो आप रिलैक्स होइए। जब आपको ओ एम आर सीट मिलेगा तो तुरंत आप उसको फिल मत करिए, ये नहीं कि तुरंत हम फिल करने लगे ना, आप आराम से मिल गया, आप 2-3 मिनट का टाइम लीजिए, बिल्कुल रिलैक्स होइए, रिलैक्स हो जाइए, धड़कनों पे कंट्रोल रखिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, कोई भी डिटेल आपका गलत नहीं होना चाहिए। आपने नाम फिल किया, रोल नंबर फिल किया, बबलिंग किया, एक भी बबलिंग अगर मिस्टेक हो जाएगा आपका तो वहीं पे ही आपका सारा कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा। और पूरे 3 घंटे आप यही सोचते रहोगे हमारा ओ एम आर एक्सेप्ट होगा कि नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा, क्या होगा, सारा कॉन्फिडेंस बेकार हो जाएगा। तो ये नहीं होना चाहिए, पहली बात। और दूसरी बात, जब आपने पेपर करना स्टार्ट कर दिया तो आप क्वेश्चन सॉल्व करिए, देखते ही, जैसे सबसे पहले आप शुरुआत बायो से करिए, बायो से करिए। और बायो में दो ही ऑप्शन है, या तो हमको क्वेश्चन आएगा या तो नहीं आएगा। बहुत ज़्यादा उसमें कुछ ऐसा न्यूमेरिकल जैसी चीज़ें नहीं रहती हैं। तो अगर आपको आ रहा है तो बबलिंग करते जाइए, ये नहीं कि हम पहले कर लेते हैं उसके बाद बबलिंग बाद में करेंगे ना, आप करते जाइए, साथ में बबलिंग करते जाइए। और जो क्वेश्चन आपको पहली बार नहीं आया आप डी लिख दो, डी, डी का मतलब डाउट है, डाउट मतलब हम बाद में देख लेंगे। ये नहीं कि किसी एक क्वेश्चन के पीछे आप 5 मिनट लगा दो जो आपको नहीं आ रहा है। तो आपने क्या किया, डी लिख दिया, डी मतलब डाउट, हम बाद में देख लेंगे। तो एक बार आप करते गए करते गए। और बायो में 35 मिनट से ज़्यादा नहीं लेना है, 35 मिनट से ज़्यादा आपको कंज्यूम नहीं करना है। बहुत ज़्यादा लगा दिया तो 40 मिनट्स, इससे ज़्यादा आपको बायो में नहीं लगाना है। उसके बाद फिर केमिस्ट्री आप कर लो, केमिस्ट्री में भी आपको 50-50 मिनट्स के अंदर निपटा दो पूरा।
पचास पचपन मिनट में मैक्सिमम एक घंटा, उसके अंदर ही आपको केमिस्ट्री निपटा देना है। उसके बाद आप फिजिक्स करिए, और फिजिक्स में अगर आप किसी क्वेश्चन में फंस गए, किसी क्वेश्चन में फंस गए अगर आप फिजिक्स के, तो आप उसको वहीं छोड़ दो, क्योंकि आप ये नहीं पाँच मिनट चार मिनट किसी एक क्वेश्चन में अफोर्ड नहीं कर सकते। कहीं फंस गए आप छोड़ दो, हम बाद में देख लेंगे, टाइम बचेगा तब। क्योंकि अगर आप ज़्यादा टाइम लगाओगे ना, आपके 10 से 15 क्वेश्चन लास्ट में ऐसे बचेंगे कि आप वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाओगे, तीन घंटा ओवर हो जाएगा। ये बात आप याद रखना। तो कोई क्वेश्चन फंस गया तो आप छोड़ दो, हम बाद में देख लेंगे। एक के चक्कर में हम 10 क्वेश्चन खराब नहीं कर सकते ना, ये चीज़ है। और अगली बात हम ये बताने वाले हैं कि बबलिंग मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करना है। बबलिंग में मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करना है। कंपटीशन इतना ज़्यादा टफ हो गया है, आता हुआ क्वेश्चन आप बबलिंग मिस्टेक करके गलत नहीं कर सकते हैं। इतना ज़्यादा कंपटीशन हाई है, आप आता हुआ चार पांच क्वेश्चन गलत कर दीजिए, आप कंपटीशन से ही बाहर हो जाएंगे, आप फ्रेम से ही बाहर हो जाएंगे, कंपटीशन से ही बाहर हो जाएंगे। तो आता हुआ क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते, अफोर्ड कर ही नहीं सकते। ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद बेटा बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें लिखा रहता है which of the following statement is not correct या इनकरेक्ट। याद रखना, इनकरेक्ट या नॉट करेक्ट वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। तुरंत आप सोचो, हमारी बात सुनो, नॉट करेक्ट या इनकरेक्ट वाला आता है ना, इसका मतलब नॉट करेक्ट का मतलब चार ऑप्शन है, चार में से तीन ऑप्शन करेक्ट है, एक ऑप्शन इनकरेक्ट है, और जो इनकरेक्ट है वही करेक्ट है, वही हमारा सही आंसर है, वही हमको बबलिंग करना है। याद रखना, ये बात आपको याद रखना है। और इससे भी एक इंपॉर्टेंट बात हम बताने वाले हैं बेटा, पूरे क्वेश्चन पेपर में कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जिसमें बिल्कुल आपको क्वेश्चन ही समझ में नहीं आएगा, या फिर उसका कोई ऑप्शन ही नहीं आपको आ रहा होगा। तो एक बार बताएं, ऐसे ऑप्शन को, ऐसे क्वेश्चंस को आप टच भी मत करना, बिल्कुल छोड़ दो, क्योंकि चार ऑप्शन है, चार में से तीन ऑप्शन गलत है, एक ऑप्शन सही है। तो सही होने के चांस क्या है पच्चीस परसेंट, गलत होने के चांस सेवेंटी फाइव परसेंट, पचहत्तर परसेंट। और अगर आप उसको करोगे, क्वेश्चन करोगे, अगर आप अटेम्प्ट करोगे ना, तो गलत ही हो जाता है, वो गलत ही हो जाता है, सही नहीं होता है। तो आप उसको ऐसे क्वेश्चन को टच ही मत करो, क्योंकि आप करोगे तो माइनस वन हो जाएगा। और कई सारे क्वेश्चन ये भी होते हैं ना कि हमको दो ऑप्शन में डाउट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं जिसमें हमको दो ऑप्शन में डाउट होता है। तो अगर बेटा दो ऑप्शन में डाउट है तो आप उस क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करो। क्यों? अगर आप करते हो, सही होने के चांसेस कितने हैं फिफ्टी परसेंट, गलत होने के भी चांसेस कितने हैं फिफ्टी परसेंट, क्योंकि आपने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिया है। फिफ्टी परसेंट गलत होने के चांसेस को आप फिफ्टी परसेंट तो आपने हटा ही दिया, अब दो ऑप्शन बचा है, सही होने के चांसेस फिफ्टी परसेंट है, गलत होने के भी चांसेस फिफ्टी परसेंट है। और बेटा सही होगा तो चार नंबर मिलेगा, गलत होगा तो एक कटेगा। तो ऐसे क्वेश्चन को आप जरूर करो।
करोगे तो चार मिलेगा और गलत होगा तो एक मिलेगा। तो आपको गेन ज़्यादा हो रहा है, लॉस कम हो रहा है, तो आप ज़रूर करिए। और पूरे पेपर में कम से कम छः सात क्वेश्चन ऐसा ज़रूर मिलेगा आपको। और छः में से अगर हम बोल रहे हैं छः में से अगर आपका दो क्वेश्चन भी ठीक हो गया, चार भी गलत हो गया, तो बेटा कटेगा चार नंबर, मिलेगा आपका दो क्वेश्चन सही होगा, दो में आपको मिलेगा आठ नंबर, तब भी आप प्लस फोर ही रहोगे, कभी आपका नेगेटिव नहीं होगा। और पूरे पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे मिलते हैं जिसमें दो में मामला फंसता है। तो आपको बेटा अगर दो में फंस रहा है तो आपको ऐसे क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व करना है, याद रखना। और एक चीज़ याद रखना, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, हमने बोला मार्जिन ऑफ एरर बहुत कम है बेटा। तो घर से आप टाइम से निकलना, कॉन्फिडेंस एकदम हाई रखना, मतलब ये रखना कि हमने बहुत पढ़ रखा है, हमने बहुत पढ़ रखा है, हमसे बेस्ट कैंडिडेट एग्जाम में अपीयर होने वाला कोई भी नहीं है। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you very much.